C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, इब्तिदाई उर्दू। सफ़ा नंबर एक, Sabaq-1, नज़्म Saari Duniya ke Malik, नज़्म निगार अल्ताफ़ हुसैन हाली।
ऐ सारी दुनिया के मालिक, राजा और प्रजा के मालिक, सबसे अनोखे सबसे निराले, आंख से ओझल दिल के उजाले, नाव जगत की खेने वाले, दुख में सहारा देने वाले, जोत है तेरी जल और थल में, बास है तेरी फूल और फल में, हर दिल में है तेरा बसेरा, तू पास और घर दूर है तेरा, तू है अकेलों का रखवाला, तू है अंधेरे घर का उजाला।
सफ़ा नंबर दो।
बेआसों की आस तू ही है, जागते सोते पास तू ही है, सोच में दिल बहलाने वाले, बिपता में काम आने वाले, हिलते हैं पत्ते तेरे हिलाए, खिलती हैं कलियां तेरे खिलाए, तू ही डुबोए तू ही तिराए, तू ही बेड़ा पार लगाए।
नज़्म निगार अल्ताफ़ हुसैन हाली। एक, लफ्ज़ और मानी।
परजा,
रियाया आम लोग।
जगत,
दुनिया संसार।
नाव खेना,
नाव चलाना।
जोत, जल, थल,
रोशनी। पानी। ज़मीन रेगिस्तान। सफ़ा नंबर तीन।
बास,
बू महक।
आस,
उम्मीद।
बिपता।
मुसीबत परेशानी। दो, गौर कीजिए।
जब कोई हमसे दूर हो जाता है और नजर नहीं आता तो उसे आंखों से ओझल होना कहते हैं।
नाव जगत की खेने वाले से मतलब ये है कि खुदा इस दुनिया का निज़ाम चला रहा है।
जल और थल में खुदा की जोत होने का मतलब है कि दुनिया में हर जगह उसी की रोशनी है।
बेड़ा पार लगने का मतलब है कामयाब हो जाना। तीन, सोचिए, बताइए और लिखिए।
अलिफ, पहले शेर में राजा और प्रजा का मालिक किसे कहा गया है?
बे, फूल और फल में खुदा की कौन सी खूबी का जिक्र है?
जीम, तू है अंधेरे घर का उजाला, यहां तू से क्या मुराद है?
चार, हर मिसरे को सही लफ्ज से पूरा कीजिए।
अलिफ, सब, खाली जगह, अनोखे, सबसे निराले।
में या से।
बे, जोत है खाली जगह जल और थल में।
तेरी या मेरी,
जीम बास है तेरी फूल और खाली जगह में।
जल या फल,
दाल तू है खाली जगह घर का उजाला।
अंधेरे या सवेरे,
हे सोच में दिल खाली जगह वाले।
रुलाने या बहलाने। सफ़ा नंबर चार, पाँच, पढ़िए, समझिए और लिखिए।
अलिफ सुख।
बे, दुख,
दिन।
रात, बुरा।
अच्छा।
अलिफ के तहत लिखे गए अल्फाज बे में लिखे हुए अल्फाज की जिद हैं, जैसे काला की जिद सफ़ेद, सुबह की जिद शाम। इसी तरह इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद बॉक्स में लिखिए।
राजा सोना डूबना अंधेरा पास जल।
तैरना का मुतज़ाद क्या है? दूर का मुतज़ाद क्या है? थल का मुतज़ाद क्या है? जागना का मुतज़ाद क्या है? परजा का मुतज़ाद क्या है? उजाला का मुतज़ाद क्या है? छः, इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
मालिक नाव बसेरा घर फूल रखवाला।
सात, इशारे के मुताबिक बाकी मिसरों को सही तरतीब से मिलाइए। अलिफ,
अलिफ नाव जगत की खेने वाले। बे हर दिल में है तेरा बसेरा। जीम मिल हिलते हैं पत्ते तेरे हिलाए। दाल बेआसों की आस तू ही है।
बे, खिलती हैं कलियाँ तेरे खिलाए, दुख में सहारा देने वाले, जागते सोते पास तू ही है, तू पास और घर दूर है तेरा। इशारे के मुताबिक अलिफ में दिया गया मिसरा नाव जगत की खेने वाले को बे में दिए गए मिसरे दुख में सहारा देने वाले से जोड़ा गया है। सफ़ा नंबर पाँच। आठ, यहाँ पर हर एक सवाल के तीन जवाब दिए गए हैं। बताइए सही जवाब कौन सा है?
अलिफ, हर दिल में है तेरा बसेरा। इस मिसरे में दिल किसका बसेरा है?
फल, इंसान या खुदा।
बे, खुदा किसका रखवाला है?
अकेलों का, अंधेरे का या रोशनी का।
जीम, जगत का मतलब है?
राजा, दुनिया या परजा। सफ़ा नंबर छः। नौ। यहाँ दी गई तस्वीरों के नाम लिखिए।
यहाँ मुख्तलिफ़ फलों की तस्वीर दी गई है।
यहाँ एक कश्ती की तस्वीर दी गई है।
यहाँ फूलों की तस्वीर दी गई है।
यहाँ कुछ पत्तियों की तस्वीर दी गई है। दस। खुश खत लिखिए।
ओझल, बसेरा, रखवाला, बिपता, कलियाँ।
ग्यारह। इस नज्म को बुलंद आवाज से पढ़िए और याद कीजिए। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे Sabaq एक। नज्म Saari Duniya ke Malik. समय रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगदोह, समय फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.